नमस्कार दोस्तों, bazaar vishleshak में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज का ये वीडियो Retirement Fund के ऊपर है। 25 साल की उम्र में retirement planning, जी हाँ, आज से और अभी से। आपको जान के हैरानी होगी कि 25 साल की उम्र में मैं retirement planning की बात कर रहा हूँ। 25 साल की उम्र में यंगस्टर बर्गर, पिज्जा और PVR से ऊपर सोचते नहीं, उस टाइम में मैं retirement planning की बात कर रहा हूँ। इन्हें तो आप पहचानते ही होंगे, ये है मिस्टर वॉरेन बफेट। 11-12 साल की उम्र में इन्होंने इक्विटी में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर दी थी और आज दुनिया के टॉप 5 अमीर लोगों में इनका नाम आता है। खैर, इन्होंने तो 11-12 साल में इक्विटी में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर दी थी। हमारे यहाँ 35-40 के एज में भी LIC के जीवन आनंद से ऊपर हम कुछ सोच नहीं पाते। ये भी अपने आप में एक विडंबना है। 2011 में सेंसस ने एक डेटा रिलीज किया, इंडिया में रिटायर्ड लोगों की वर्तमान स्थिति क्या है। आपको जानकर हैरानी होगी कि सिर्फ 10% लोग ही जिनकी एज 60 से ऊपर है उनको पेंशन या फिर रेंटल इनकम आती है। 60% मेल और 25% फीमेल जिनकी एज 60 साल से ज़्यादा है उनको काम करना पड़ता है और 60% लोग जिनकी एज 70 है उनको किसी के ऊपर निर्भर रहना पड़ता है। अब तो आप समझ ही गए होंगे कि कितनी भयानक स्थिति है यहाँ retirement planning को लेकर। देखिए, जब आमतौर पे हम अपनी ज़िंदगी का अर्धशतक लगा लेते हैं तब हमारी नींद खुलती है रिटायरमेंट को लेकर। हाफ सेंचुरी लगाने के बाद हम प्लानिंग करने जाते हैं रिटायरमेंट के लिए। अब इसके पीछे मानसिकता क्या है, आइए जरा उसको भी समझते हैं। ये कुछ मैं पॉइंट्स रख रहा हूँ, ध्यान से समझिएगा। जब हमारे आसपास किसी की मृत्यु हो जाती है तब हमें लाइफ इंश्योरेंस की याद क्यों आती है? जब हम बीमार पड़ते हैं तो हेल्थ इंश्योरेंस की याद आती है। आपकी कंपनी जब इन्वेस्टमेंट प्रूफ मांगती है तब हमें ATC की याद आती है। अप्रैल में अगर आपको इन्वेस्टमेंट के लिए कहा जाए तो आप कहेंगे कि नहीं, अभी तो बहुत टाइम बाकी है, पूरा साल बचा हुआ है। यानी फाइनेंशियल प्लानिंग मजबूरी में करते हैं, आप स्वेच्छा से नहीं करते। देखिए, आप अपने पैसे को काम पे लगाएं या ना लगाएं आपकी मर्जी है, लेकिन आपके पैसे का सबसे बड़ा दुश्मन नजर गड़ाए बैठा है। जी हाँ, महंगाई। आपने ये गाना सुना होगा, बाकी कुछ बचा तो महंगाई मार गई। जी हाँ, यहाँ हम लाइफ स्टाइल इन्फ्लेशन की बात करने वाले हैं। इंडिया में मेडिकल इन्फ्लेशन रेट है 10%। आपके सामने एक एनुअल एक्सपेंस का डेटा है जिसपे 7% इन्फ्लेशन कॉस्ट कंसीडर किया गया है। ये डेटा ये कहता है कि पर एनम अगर 2.5 लाख के एक्सपेंस हैं, 20 साल के बाद ये 10 लाख होने वाला है और 30 साल के बाद ये 19 लाख और आफ्टर 40 ईयर्स ये 37 लाख होने वाला है, यानी 15 गुना बढ़ जाएगा ये अगले 40 साल में। तो इस समस्या का समाधान क्या है? इस समस्या का समाधान सिर्फ और सिर्फ इन्वेस्टमेंट है, वो भी अर्ली एज में। जितना जल्दी करेंगे उतना इसका फ़ायदा आपको मिलेगा। यानी राइट टाइम, जितने जल्दी 25 साल से कम में भी कर सकते हैं, 20 साल से स्टार्ट कर सकते हैं तो कीजिए। सही फंडों का चुनाव होना चाहिए, राइट एसेट एलोकेशन हो, किस फंड में पैसा लगाना है, किस सेक्टर में पैसा लगाना है। राइट अमाउंट इंपॉर्टेंस है कि आपको रिटायरमेंट के टाइम में कितने पैसे चाहिए, 1 करोड़ 2 करोड़, तो उसके अकॉर्डिंग प्लानिंग आज से ही करनी पड़ेगी। और एक तरक्की पार्टनर आपको चाहिए जो कि आपको डेस्टिनेशन तक पहुंचाए, लक्ष्य तक पहुंचाए। शुरुआत कब से करें? देखिए, इसके लिए कोई शुभ मुहूर्त देखने की ज़रूरत नहीं है, आप शुरुआत आज से ही कर सकते हैं। जितनी जल्दी करेंगे उसमें आप ही का फ़ायदा है। याद रखिएगा, अगर एक साल डिले करते हैं तो रिटायरमेंट के बाद एक साल आपको और ज़्यादा काम करना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल, आज अगर आपकी एज 30 है और आप 60 साल की प्लानिंग करते हैं, यानी 30 साल तक आप SIP चलाएंगे और एक साल आपने उसमें मिस कर दिया, 31 के हो गए आप, तो आप यकीन मानिए आपकी रिटायरमेंट 60 नहीं 61 साल पे होगी। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए जितनी जल्दी हो सके इसको स्टार्ट करना है। तो एक एग्जांपल देख लेते हैं कि 1 करोड़ का अगर अमाउंट आपको रिटायरमेंट के टाइम पे चाहिए तो 30 साल के यदि आप हैं तो 3000 रुपये पर मंथ इन्वेस्ट करेंगे, आपका 60,000 पूरा हो जाएगा। ये कैलकुलेशन कितने परसेंट पे है? तो 12% पे है। मिड एज में 30 से 45 के बीच में स्टार्ट करते हैं तो 40 साल की अगर आपकी एज है तो 20 साल आपको SIP चलानी है और 10,000 रुपया पर मंथ देना है। 45 से 55 साल की अगर एज आपकी है तो 10 साल SIP चलानी है और 43,000 आपको पे करना है, यानी 50 साल की एज में 43,000 आप पे करेंगे फॉर 10 ईयर्स, तो आपके 1 करोड़ बन जाएगा। फिर क्या, 1 करोड़ बन गया तो उसके बाद कोई दिक्कत नहीं, बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं जहां आप मंथली SWP के ज़रिए आप पैसा ले सकते हैं और अपना रिटायरमेंट एंजॉय कर सकते हैं। आपके सामने एक एग्जांपल है कि 25 साल के एज में अगर 1000 रुपये मंथली से भी स्टार्ट करेंगे तो 15% का अगर एनुअल रिटर्न एक्सपेक्ट करेंगे आप तो 35 साल के बाद आपकी रिटायरमेंट होगी, तो 35 इयर्स के बाद लगभग ये 1.5 करोड़ का अमाउंट टच कर जाएगा। दूसरा एग्जांपल मैंने लिया है 12% के ऊपर, इसमें आप अगर मंथली 2000 देते हैं तो आफ्टर 35 ईयर लगभग ये 1 करोड़ 30 लाख का अमाउंट आप इजीली अचीव कर सकते हैं। तो जितनी जल्दी, मेरे कहने का मतलब है कि जितनी जल्दी आप प्लान करेंगे आपके लिए ही फ़ायदा होगा। ICICI potential ने एक NFO launch किया है 7 फेब को, 7 फरवरी से लेके 7 फरवरी से लेके 21 फरवरी के बीच में अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो 10 रुपया पर यूनिट आपको अलॉट किए जाएंगे। 5 साल के लॉक इन के साथ ये फंड अवेलेबल है, ओपन एंडेड फंड है, तो आप चाहें तो 21 फरवरी के बाद भी ले सकते हैं। मार्केट रेट जो रहेगा NAV का, उस रेट पे आपको NAV allot किए जाएंगे। देखिए, एसेट एलोकेशन की अगर हम बात करें तो अर्ली एज में अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो इक्विटी एक्सपोजर ज़्यादा है, जिससे आपको आपका रिटर्न जो होगा कुछ ज़्यादा आपको मिलेगा। मिडिल एज की अगर हम बात करें तो इक्विटी के साथ साथ डेट का पोर्शन भी आ जाता है, जिससे आपका रिटर्न थोड़ा सा कम होता है, क्योंकि हमें फिर स्टेबिलिटी देखनी पड़ती है। नियर टू रिटायरमेंट एज में अगर आप जाते हैं, 45 से 55 के एज में जाते हैं तो 100% डेट दिया जाता है। आप उस समय हाई रिस्क लेने के कंडीशन में नहीं होते हैं। तो यानी आप जो एज है आपका अर्ली एज है, यानी अगर हम 20 से 25 30 तक कंसीडर करें तो उस समय आप मैक्सिमम इक्विटी एक्सपोजर लेकर के काम कर सकते हैं, क्योंकि आपके पास टाइम होता है। नियर रिटायरमेंट एज में आप पहुंच जाते हैं, नियर टू रिटायरमेंट एज में यदि आप चले जाते हैं 55 साल के एज में, तो उस समय हमारे पास 5 साल 10 साल ही टाइम होता है, तो हम उसमें क्या कर सकते हैं, डेट ही रखना पड़ेगा ना आपको।
तो इस चीज़ को आप समझिए और जितना जल्दी आप इस चीज़ को स्टार्ट करेंगे, इस फंड को जितना जल्दी लेंगे तो आपके लिए फ़ायदे का सौदा होगा। आपके लिए 4 विकल्प दिए गए हैं, pure equity, pure debt, hybrid aggressive और हाइब्रिड कंजर्वेटिव। आप अपने एज ग्रुप के अकॉर्डिंग आप इसमें निवेश कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you.